दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी वीवो कंपनी का फ़ोन है या आईक्यू का फ़ोन है या कोई भी वीवो का फ़ोन है, इस video को देख सकते हो। और आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ वीवो के फ़ोन में दोस्तों किसी भी एप्लीकेशन का डाटा बंद कैसे किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, जैसे मान लिया ये हमारा यूट्यूब है, ठीक है, और यहाँ पे देखोगे हमारा यूट्यूब चल रहा है, जैसा कि देख सकते हो, ठीक है। और हमें यूट्यूब का डाटा बंद करना है क्योंकि घर में फ़ोन रख दो या कोई भी ले लेता है आपका डाटा, वो ख़त्म कर देता है। तो ओनली वन सिर्फ यूट्यूब का ही डाटा बंद होगा और किसी भी एप्लीकेशन का बंद नहीं होगा। इसी भी, इसी प्रकार से आप व्हाट्सअप का, फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, किसी भी एप्लीकेशन का डाटा बंद कर पाओगे, ठीक है। तो कैसे करना है चलिए आपको बताते हैं। इस सीधा इसके लिए हम बैक जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों देखोगे ऊपर आई मैनेजर का एप्लीकेशन है, अगर चाहो तो अंदर भी कहीं ना कहीं आई मैनेजर एप्लीकेशन मिल जाएगा, उसी पे सिंपली क्लिक करना है। और यहाँ फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो अलाउ परमिशन एक बार देना पड़ेगा, फ़ोन का ही एप्लीकेशन है, सभी वीवो के फ़ोन में मिल जाएगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे मिलेगा यूटिलिटी टूल्स, यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेगा नेटवर्क मैनेजमेंट, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। और जैसे क्लिक करोगे अब यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, जैसे आप वाईफाई से यूज कर रहे हो या अपने डाटा से, ठीक है, उसके हिसाब से। तो हम यहाँ पे अभी वाईफाई से कनेक्ट है, आप देख सकते हो, तो हम वाईफाई का लेंगे। अगर आप डाटा का डाटा यूज करते हो तो डाटा का यहाँ पे बंद कर सकते हो, वाईफाई का करना तो वाईफाई का बंद कर सकते हो, ठीक है। अब जैसे वाईफाई का है तो वाईफाई पे हम आ गए, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे एग्जांपल हम यूट्यूब ही आपको दिखा दें, ये यूट्यूब है, ये अनटिक कर देना है यहाँ पे, ठीक, अनटिक कर देना है। इसी प्रकार से डाटा से करना है तो आप यूट्यूब का बंद करना है, जो भी एप्लीकेशन हो उसका अनटिक कर देना है, ठीक है। लाल हो चुका है, अब हमारा दोनों से बंद हो चुका है, आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। सीधा यहाँ से हम बैक जाएंगे दोस्तों, ठीक है, हम बैक आ जाएंगे और यहाँ पे सीधा ये डाटा क्लियर कर देंगे। अब हम अपने यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ठीक है। और एक बार यहाँ पे इस प्रकार का आएगा तो यहाँ से ध्यान देना है, यहाँ पे अलाउ नहीं करना है, इधर डिसअलाउ कर देना है, बस इतना करके आप अपने फ़ोन को लॉक स्क्रीन पर करके कहीं पर भी रख दीजिए। अब कोई भी यहाँ पे आपका यूट्यूब चलाएगा तो दोस्तों ये ऐसा ही रहेगा, इसमें दोस्तों जो है डाटा कनेक्ट ही नहीं होगा जब तक आप दोबारा से वो वहाँ से ऑन नहीं करो करोगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप किसी भी एप्लीकेशन का डाटा ओनली वन बंद कर पाओगे। अगर आपको चालू करना है दोस्तों तो सिंपली वहीं पे जाइएगा आप, ठीक है। और जाने के बाद में दोस्तों यूटिलिटी टूल्स पे जाना है, नेटवर्क मैनेजमेंट पे जाना है और यहाँ पे ये जो टिक है इन्हें सही कर देना है, वाईफाई से हो तो यहाँ से, ठीक है, ये कर दीजिएगा। आपका सक्सेसफुली यहाँ पे फिर से आओगे, यहाँ पे दोस्तों आपका थोड़ी अभी देखोगे ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप भी अपने फ़ोन का किसी भी एप्लीकेशन का डाटा बंद कर पाओगे, ऑन कर पाओगे। जैसा कि देखो ऑन हो चुका है।